अस्सलाम अलेकुम दोस्तों आज हम जा रहें ऐसे खिच्डी बनाने जिस खिच्डी को खाने के बाद आप सारे खिच्डी बनाना छोड़ देंगे यहाँ पर सबसे पहले हमें कुकर गरम करना होगा और फिर इस कुकर के अंदर डालेंगे सरसू का तिल अगर आप चाहें तो रिफाइन भी डाल सकते हैं लेकिन हम यहाँ पर सरसू के तिल का इस्तमाल कर रहे हैं सरसू का तिल जब गरम हो जाएगा तब फिर हमें इसके अंदर डालना होगा यह गरम मसाला इसको डाल देंगे और साथ में डाल देंगे फ्यास इनको हमें ट्राय करना होगा । फ्यास करन का ज़ताई जबतक कि फ्राज करन बदलना जाया यह स Coast accent लीए इसको ट्राय कर लेते हैं आं अब आप देख सकते हैं इस ख्यास कहले से बदल चुगा है उसको थोड़ा ओर प्राय कर लेते हैं अब ये फ्राई हो चुका है इस के अंदर हमने प्यास के साथ साथ लैसन भी डाल दिया था तो चलिए अब इस के अंदर हमें डालने होगी मसूर की डाल लखें के डाल डालने के बाद इंपे लगर और चलाएंगे और साथ में डालने के इस के अंदर यह है मिनुवा, तो इसको भी इसके अंदर हमें डाल दोना होगा, यह बढ़ो को साथ साथ सब्सक्राइब बहुत ही फाइदा कमचाने वाले के लिए, और यह स्वाद में ही बहुत ही अच्छी होती है, अब यह सब इसके अंदर आ चुका है, तो चलिए अब चावल डाल दे कर लें, और चावल डाल देख इसके ने और यह बहुत है, तो और अब आगरा टहला आता हुट्राइब, और अब इसके अंदर हमें डाले के भी हरी मिर्ची, आप अगर जाहें तो पुदीने का पत्ता और धन्य पत्ती भी डाल सकती हैं, लेकिन मेरे पास पुदीने का पत्ता और धन्य की पत्ति इसमें व्वक्त मौझूद नहीं है, इसलिए नहीं डाल रहें, अभी हमें इसके अंदर पाई में डालना होगा, अब इसके अंदर हमें डालना होगा नमक, आज को धीमा रखेंगे ताकि यह जलने ना पाए, और डाल देंगे हल्दी पाउडर, यहाँ पर हम लाल मिर्च का इस्तमाल नहीं कर रहे हैं, सिर्फ हारी मिर्ची का इस्तमाल कर रहे हैं, और यह सब को मिक्स कर लेंगे फिर से, यह सब मिक्स हो चुका है, तो चलिए अब इसके अंदर पानी डालते हैं, अब कूकर को हमें बंद कर देना होगा, कूकर बंद हो चुका है, और अब हमें 2 सीटी का इंतिसार करना होगा, 2 सीटी होने के बाद इसको ठंडा करेंगे, और फिर चेक करेंगे, और अब ये खिचडी बन करके तायार है अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजीगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजीगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजीगा वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया